सच में? अरे किसको पड़ी थी इसके सेकंड सीजन की? अगर सेक्सी देखना था, ऐसी बी ग्रेड की मूवी देखनी थी तो उल्लू कम था, उसके ऊपर वैसे ही इतनी सारी भर भर के हैं, वही देख लेते, ये तो ना झेलनी पड़ती कम से कम। नमस्कार दोस्तों, मैं बात करने वाला हूँ फोर मोर शॉर्ट्स की, जिसे डायरेक्ट किया है नूपुर अस्थाना ने। इसके अंदर कास्ट है Bani J, sayani Gupta, Kirti Kulhari, Maanvi Gagroo. ये सीरीज देखने के बाद एक ही बात बोलोगे,
सर ये तो टट्टी है।
उससे भी ज़्यादा ख़राब है। इसमें भी पहली वाली सीरीज़ की तरह ही इसकी कहानी को कंटिन्यू रखा गया है और इसके अंदर वही चार औरतें, उमंग, अंजलि, दामिनी और सिद्धि, ये चार औरतें वही दिखाई गई हैं आज़ाद ख्यालों वाली। <laughs> इनके आज़ाद ख्याल इसमें दिखाए गए हैं जो वुमन एम्पावरमेंट करना चाहते हैं। ओके, कहानी बताने से पहले कि इसमें कौन सी कहानी है सीजन टू में, एक छोटा सा इसका सीन मैं आपके आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा। तो दामिनी जो है इन चारों लड़कियों में से एक, वो एक लड़के से प्यार करती है, इसके फर्स्ट, फर्स्ट सीजन में दिखाया गया था, लेकिन इसके अपने ही डॉक्टर वसीर या I don't know अमीर वसीर जो भी है, वसीम जो जिसके साथ भी इसके संबंध होते हैं वो, तो उसकी वजह से इसका फर्स्ट सीजन में इसका ब्रेकअप हो जाता है जे से, ठीक है। तो फिर सेकंड सीजन में ये अपने आप को उसी के साथ, अपने डॉक्टर के साथ वैसे ही रिलेशन में दिखाई गई है, लेकिन इसको फिर अपने बॉयफ्रेंड की याद आती है, उसके बिना रह नहीं पाती, फिर अपने बॉयफ्रेंड को मनाने पहुंच जाती है, उसका बॉयफ्रेंड मान जाता है, और जैसे ही बॉयफ्रेंड मानता है तो इन दोनों के बीच में होता है ये सब। इसके बाद ये प्रेग्नेंट हो जाती है और डॉक्टर के पास जाती है। डॉक्टर कहती है इसको आठ हफ्ते हो गए हैं प्रेग्नेंट हुए, लेकिन दामिनी कहती है नहीं, मैं तो अपने बॉयफ्रेंड से छः हफ्ते पहले मिली थी और छः हफ्ते पहले हमने रिलेशन बनाया था, शारीरिक संबंध बनाए थे, तो छः हफ्ते हुए हैं। लेकिन डॉक्टर कहती है नहीं, छः हफ्ते नहीं, आठ हफ्ते हो गए। थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालने के बाद दामिनी सोचती है ओ उससे ठीक दो हफ्ते पहले यानी आठ हफ्ते पहले उसने उस डॉक्टर के साथ संबंध बनाया था, तो यानी ये बच्चा जो है वो उस डॉक्टर का है। और अब दामिनी इस बच्चे को पालना चाहती है और साथ ही साथ वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ इस बच्चे को पालना चाहती है, और ये उस डॉक्टर को बताती भी है कि उसका बच्चा है ये, और वो चाहे तो इसका को पेरेंट मतलब कि बच्चा दामिनी और उसके बॉयफ्रेंड जे के पास रहेगा और डॉक्टर जो है वो इसकी देखरेख कर सकता है, पैसे भेज सकता है, इससे मिलने आ सकता है। और इस बीच डॉक्टर कहता है कि हाँ ये सब सही है, मैं इस बच्चे को इस मॉडर्न सोसाइटी में पालना चाहूंगा। अबे ये कौन सी मॉडर्न सोसाइटी है यार, क्या दिखा रहे हो तुम, कचरा दिखा रहे हो यार, ऐसी वाहियात सोच, वाहियात चीजें दिखा रहे हो, इसे ही कहते हैं क्या फ्रीडम? और यही लगता है क्या मॉडर्न बनना?
अब इसकी कहानी की बात करें, इस सीजन में कोई भी कहानी नहीं, इस सीजन क्या, इसके पहले वाले सीजन में कोई कहानी नहीं थी। वही चार औरतें जो दारू पीती रहती हैं, सेक्स करती रहती हैं, इसके अलावा इसमें और कुछ नहीं है। तो ये भी कंटिन्यू रखा गया। और मैं कहूंगा कि इस सीजन में तो पहले वाले सीजन से भी ज्यादा दारू और सेक्स दिखाया गया, भर के दिखाया गया है। और ये कहीं से भी किसी भी औरत को स्ट्रॉन्ग या वुमन एम्पावरमेंट की तो बात करती ही नहीं है, उनके फ्रीडम की बात करती ही नहीं है। और इन मेकर्स के अकॉर्डिंग वुमन तब स्ट्रॉन्ग होती है तब वो हर किसी के साथ अगर सेक्स कर ले, ड्रिंक करे, बिना शादी के पहले बच्चे पैदा करे, तो उसी को ये स्ट्रॉन्ग वुमन मानते हैं। इनकी इनकी डेफिनेशन वुमन एम्पावरमेंट की यही है कि औरत ये सब करे। और इसका सेकंड सीजन ये नहीं है कि इसके खत्म हो चुकी है ये सीरीज, नहीं नहीं, इसने सेकंड सीजन जो है वो खत्म हुआ है, एक कहानी पे खत्म हुआ है ताकि ये थर्ड सीजन भी ला सकें। अब इसका सेकंड सीजन कौन मांग रहा था जो इसके थर्ड सीजन की सोच रहे हो? अरे इतना रहम करना मत लाना यार। एक जो इसका सीजन था इतना वाहियात सा, और इसके बाद ऊपर से दूसरा वाहियात, उससे भी ज्यादा वाहियात सीजन देखा है यार। रहम कर लेना, इसका थर्ड सीजन मत लाना यार, झेलना पड़ता है यार। साढ़े छह घंटे एक सीरीज के ऊपर देखने में लगाना यार, कितना टॉर्चर होता है उस चीज को देखना। गुस्सा उठ रहा था, क्या क्या घटियापन चल रहा है यार उसके अंदर। दारू से नफरत हो गई है इतनी, उसके अंदर दारू, सेक्स, इतना कुछ दिखाया गया है, नफरत घिन आने लगी थी। हर एक करेक्टर उसके अंदर ऐसा नहीं था जिससे आपको प्यार हो जाए। इवन किसकी लव स्टोरी दिखा रहे थे वो, जिसकी भी लव स्टोरी दिखा रहे थे, कोई देख के ये नहीं लग रहा था पीछे बैकग्राउंड वो इमोशनल ट्यून लगा रखी थी उन्होंने, इमोशनल सॉन्ग, इमोशनल थीम, जो भी व्हाटएवर उन्होंने यूज कर रखी थी, कहीं से देख के ये नहीं लग रहा था कि हाँ हम इससे कनेक्ट हो पा रहे हैं। अबे देख के उल्टी आ रही थी वो चीजें, क्या चल रहा है यहाँ पे। और एक लड़की सिद्धि पटेल, वो अपने माँ बाप के सामने सेक्स फक अपनी वर्जाइना की बात करती है। इवन माँ उसको तैयार करके रखती है ताकि क्या पता उसको कोई रास्ते में लड़का मिल जाए और वो उस लड़के के साथ सेक्स कर ले। कमाल है। और कितनी घटियापंती उसमें दिखाई गई है ये सिद्धि पटेल अपने माँ बाप के सामने अपने, कैसे वो बयां करूं यार, नाम लेने में भी शर्म आ रही है कि वो अपने चेस्ट का भी नाम रख के बैठी है कि लेफ्ट वाले का क्या नाम है, राइट वाले का क्या नाम है, और वो अपने माँ बाप को बड़ी हंसी हंसी बता रही है। फिर उसका पिता कहता है कि मैं मुझे तुम पे गर्व है कि तुम इतना खुल के बोल पाते हो। अरे कमाल हो यार, तुम क्या जस्टिफाई करना चाहते हो वुमेन एम्पावरमेंट के नाम पे? क्या जस्टिफाई, कौन सा कल्चर प्रमोट कर रहे हो यार? एक बच्ची की माँ, चार साल की उसकी बच्ची है, उसकी माँ वो अपने आप को बड़ा प्रोफेशनल, बड़े ही बन ठन के रहना, तो वो हर किसी अरे गहरे के साथ रास्ते में चलते हुए के साथ, यही लिबरलिज्म है और यही वुमन एम्पावरमेंट है। इस पूरी सीरीज में ये चार लड़कियां ही हैं जो सच बोलती हुई नजर आती हैं, और जब ये सच बोलती हैं तो इनको एंटी नेशनल और पाकिस्तान चले जाओ ऐसा कुछ नारा लगाते हुए दिखाया गया है। इनके घर के बाहर प्रोटेस्ट होता है, मतलब कि जो सच बोलता है इस देश में उसको एंटी नेशनल बोला जाता है, उनको पाकिस्तान जाने के लिए बोला जाता है, जो गवर्नमेंट के खिलाफ अगर कुछ बोल दे तो। ये दिखाने की कोशिश की है। अरे द हिंदू अखबार में इतने सारे आर्टिकल मैं पढ़ता हूँ, एंटी गवर्नमेंट ही वो छपते हैं कि भाई इतना वो गवर्नमेंट के खिलाफ सवाल पूछते हैं, वहां तो ऐसा कुछ मैंने नहीं सुना। कौन सा कल्चर कौन सी चीजों को प्रमोट करने पे लगे हुए हो? मतलब कि अगर कोई, इन्होंने ये जो लिबरल लोग हैं इन्होंने ऐसा माहौल बना के रख दिया है कि अगर आप गवर्नमेंट से सवाल पूछते हो तो आपको एंटी नेशनल बोला जाएगा, आपको पाकिस्तान चले जाओ, जबकि ऐसा कुछ होता नहीं है। ये फेक न्यूज, ये व्हाट्सएप वाले यही लोग तो हैं जो व्हाट्सएप की यूनिवर्सिटी चला के बैठे हैं, जो फेक न्यूज का धंधा ये इन्होंने तो खोल के बैठा हुआ है कि अगर आप ये सब बोलोगे तो आपको ये सब बोल दिया जाएगा, अंधभक्त बोला जाएगा। इन्होंने पता नहीं कौन सी अपनी थिंकिंग लेके बैठे हुए हैं, कौन सा ये लिबरल बन के बैठे हुए हैं। वैसे आज की डेट में लिबरल बनना एक गाली के बराबर हो गया है।
कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? इनके पास ना रहने को घर है, ना रोजगार है, ना पैसा है, फिर क्यों चले आते हैं हमारे खूबसूरत शहरों को की खूबसूरती पे बट्टा लगाने?
सच में मैं भी जानना चाहता हूं कौन है ये लोग। पैदा होते वक्त अपने उल्टे सर के बल गिर गए थे क्या ये, जब इनके दिमाग में ऐसा केमिकल लोचप जो हो गया है। इन जैसी मानसिकता वाले लिबरलिज्म के जो लोग हैं वो ना तो अपने कल्चर को पसंद करते, इवन अपने माँ बाप को पसंद नहीं करते, अपने देश को पसंद नहीं करते, और यहाँ तक कि अपने शरीर तक को पसंद नहीं करते। लड़का लड़की बनना चाहते हैं, लड़की लड़का बनना चाहता है, इनका कुछ पता नहीं होता यार। और इस सीरीज में दिखाया गया है अगर आप एक मोटी लड़की हो और आपको जो समाज के लोग ताना मार रहे हैं कि आप मोटी हो, आपके शरीर को लेके वो कमेंट कर रहे हैं, तो आप इनके अकॉर्डिंग क्या करो कि आप पोर्न साइट पे एक साइट बनाओ और अपने आप के अपने जिस्म प्रदर्शन करना स्टार्ट करो, क्योंकि वहां लोग बड़े अच्छे हैं, आपको वहां से इंस्पिरेशन मिलेगी कि आप अपने शरीर को एक्सेप्ट करेंगे, फिर इस समाज से लड़ पाएंगे। मतलब पोर्न साइट कमाल हो यार, पोर्न साइट के ऊपर तुम अब अब तुम्हें मोटिवेशन मिलने वाली है, तुम्हें वो चीज जगाने वाली है। ये कौन सा वुमन एम्पावरमेंट है, कौन सा तुम वुमन की फ्रीडम इसके अंदर दिखाई गई है, मतलब मजाक बना के रख दिया यार। <laughs> ये लिबरलिज्म मतलब कौन से हिम्मत दिलाने वाले, ताली बजाओ इनके लिए। इस सीरीज को मेरी तरफ से अभी जीरो से भी कोई अगर माइनस में है ना, अगर देना होता तो मैं उनको ये देता। फिलहाल जीरो से ही काम चला लो। बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।